किया कहीं आप बाकी लोगों की तरह गलत तरीके से एलोवेरा यूज तो नहीं करते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एलोवेरा को यूज करने का सही तरीका जिससे आपको 100% रिजल्ट 100% रिजल्ट मिलेगा चैनल पे पहली बार आएं तो प्लीज सब् अगर आप मार्केट से एलोवेरा जैल यूज करते हैं तो उससे आपको किवल 80% मिलेगा लिकिन फ्रेश एलोवेरा जैल से आपको 100% रिजल्ट मिलेगा आपको फ्रेश एलोवेरा जैल का लाइफ टाइमर दूंगी जिससे की आपकी इसकीन स्मूथ होगी और आपकी फेस पिंपल्स रहते हैं कुई भी इस स्किंस प्राप्लम है तो आप इसका स्माल करके सही करें अगर आपकेजारे पर ग्लो नहीं है विल्कुल भी तो आप एलोवेरा जाल को यूज करकेए अपने चेहरे पर ग्लो लासकती है और आपको मैं बताऊंगे कि आपको कैसे आप नैचुरल ग्लो अपकी स्किन के लिए प्राप्त कर सकते हैं तब से पहले आप अपने चेहरे को क्लीन कर लें किसी फेश वॉस से और उसके बाद आपको चाहिए ऐलोवीरा की स्लाइज और आपको अपने फेश पर मसाज करना है 10 मिनट के लिए आप मसाज करेंगे अपने फेश पर जब भी आप ऐलोवीरा जैल एपलाई करेंगे अपने फेश पर आपको केवल रात में ही ऐलोवीरा जैल एपलाई करना है जिसे की आपको 100% रिजल्ट मिल सके अगर आप डे में यूज़ करते हैं तो आपको केबल 50-60% ही आपको रिजल्ट प्राप दो के लिए मैं आपको बैस्ट रिजल्ट के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप केबल नाइट टाइम में ही एलो वेरक का इस्तमाल करें जिससे की आपकी स्किन ग्लोइंग होगी, स्मूथ होगी और आपके जो पिम्पल्स हैं वो धीरे-धीरे करके सबी किलियर हो जाएंगे और आपकी स्मूथ हो जाएगी स्किन और नैचरल ग्लो करेंगी फेस को ट्राइ होने के बाद आपको फिट से बापिस के लिए मसाज करना है अपने फेस पर एलो वेरकी स्लाइस से और फिर आपको दीरे-दीरे करके अपने हाथों से भी मसाज करना है आपको 5 मिनट्स तक अपने हाथ से आपको मसाज करना है जिससे की आपको बैटर रिज प्राप्त हो सके आपको फेश वाउस नहीं करना है आप ऐसी ही अलोविरा का मसाज करके आप सो जाए एंड आप मौर्णिंग में जब अपने फेश को वाउस करेंगे तो आपको रिजल्ट बहुत जल्दी प्राप्त होगा और आप अपने स्किन को देखेंगे कि नैच्रल ग क्लू करेगी एंड चेहरी पर चमक आएगी आप ये प्रॉसेस डेडी वन वीक तक ट्राइ कर सकते हैं एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा बाई बाई